नमस्कार मैं अचारे डॉक्टर दलीब कुमार पीएजडी कोल्ड मेर्लिस्ट नव्युक जोति सिक्षन संसान की पाठशाला में आपका स्वागत करता हूँ आपके लिए एक खुश खबरी है 18 सितंबर 2022 से एस्ट्रोलोजी का नया बैच स्टार्ट हो रहा है एक क्लासेस एवरी संडे दो बज़े से चार बज़ तक होगी आप पर से जो भी रेजिट्रेशन कराना चाहे करा सकता है मेरा फोन नमबर है 9711079544 इस बैच में आपको हम नव ग्रहों के बारे में राशियों के बारे में नक्षत्रों के बारे में और भावों के बारे में विस्तार से समझाएंगे सबसे पहले हम नव ग्रहों का परीचे देंगे उनके कारक्तत्र, मंत्री मंडल, ग्रहों का वर्ण, जेंडर, शुवशुग्रह, ग्रहों की गती, ग्रहों के गुन इनके बारे में बताएंगे फिर इसके बाद 12 राशियों का परीचे, उनके स्वामी, राशियों के चिन, राशियों के लिंग, तत्व, वर्ण, चरपरकरती, त्रीदोश परकरती, राशियों के गुन धरम, उच्छ, मुल्तिकोन, वस्व, राशियों के बारे में बताया जाएगा राशियों के गुनस भाव, राशियों के तत्व के बारे में भी विस्टार से बताया जाएगा इसके पश्चात कुंडली के बारा भावों के बारे में साई कारक, शरीर के अंग किस भाव से देखे जाते हैं मारक ग्रह, बाधक ग्रह, केंदराधी पती दोश, लगन के अनुसार कौन से ग्रह शुप फल डायक हैं और कौन से अशुप ग्रह ग्रहों की द्रिष्टियां, योग कारक ग्रह और परतेख भाव के कारक बताए जाएंगे किस भाव से हम किस बात का विचार किया करते हैं इसके बाद हम अस ग्रह, बाल आदी अवस्ता, पंचिदा मैत्री, 27 नक्षत्र, कुंडली में बनने वाले सभी योग भिम्शोत्री दशा, क्रहों का गोचर, साड़े साती, डिवीजनल चार्ट्स, लगन कुंडली के अलावा बहुत सारी डिवीजनल चार्ट्स हैं, उनको भी विस्तार से कराए जाएगे इसके बाद, विभा कब होगा, कैसा विभा रहेगा, जीवन साथी के साथ कैसे संबंद रहेंगे, जीवन साथी का रंग रूप, सुभाव सुखी विवाहिक चीवन के योग कौन से होते हैं, टाइमिंग साथ मैरेज, विभा की दशाहें, विभा में देरी क्यों होती है, या विभा ना होने के योग वो भी बताए जाएंगे, विद्वा योग, विद्वर योग, पती वरत्ता योग, वैभीचारी योग, दो विभा के योग, प्रेम विभा, तलाक, इन सब के बारे में विस्तार से बताए जाएगा इसके अलावा कुंडली मिलान, कुंडली मिलान नौर्मली लोग कंप्वूटर पे गुन मिला के मैरिज कर देतें, नहीं कुणली मिलान में ये बताया जाएगा कि वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा स्पाउस की आयू कितनी होगी उसकी इंकम कितनी होगी संतान कितनी होगी सब बताया जाएगा संतान प्राप्ती का समय संतान प्राप्ती के समय का निर्धारन कैसे किया जाता है वो भी बताये जाएगा, संतान बाधा तो नहीं है कहीं, विलम से संतान प्राप्ति का योग, बीस पुट, शेत्र सुपट, संतान से सुख दुख, इसके अलावा अस्टक वर्ग, शडबल, प्रोफेशन, कौन सा जातक, कौन सा वैफसाय करेगा, नोकरी करेगा या वैपार क करेगा, नोकरी में भी क्या करेगा, वैपार में भी कौन सा वैपार करेगा, सक्सेस्फुल होगा या नहीं होगा, इसे पूरा विस्तार से बताये जाएगा, इसके बाद लास्ट में मेडिकल अस्ट्रोलोजी कराई जाएगी, किस जातक का, समय कब खराब होगा, कब उसकी की हेल्थ खराब होगी कौन सा रोग होगा कितने समय के लिए होगा रोग ठीक होगा भी या नहीं रोग की तीवरता कितनी होगी कि इस सब के बारे में बिल्कुल बहुत विस्तार से आपको बताया जाएगा कोई भी अगर जोति सीखने में इंटरस्टेड हो तो मैंने मोबाइल नंबर आपको बता दिया है एक बार फिर बता देता हूं मोबाइल नंबर है 97-110-79544 इस पर कॉंटेक्ट करके और अपना रेजिस्टेशन करा सकता है नमस्कार